आज मैं आप लोगों के साथ मॉर्निंग रूटीन शेयर करने जा रही हूँ, वो भी बच्चों को स्कूल भेजने के बाद। उसके बाद भी हमारे पास बहुत काम होता है। तो सुबह के नौ बज रहे हैं, यहाँ पर मैं नहा धो के तैयार हो चुकी हूँ और पूजा वूजा सारे चीज़ें कर ली है मैंने। उसके बाद फिर से हम किचन में चलेंगे। त्योहारों का समय है, कुछ चीज़ें हमें बना के सभी को रखना चाहिए क्योंकि इसके बिना ना त्यौहार अधूरे लगते हैं। तो मैं पहले सोची कि पहले तैयारी कर लूँ और उसके बाद हम आराम से ब्रेकफास्ट करेंगे। तो मैंने क्या किया, पहले सबसे पहले यहाँ पे डेढ़ कप मैदा ले रही हूँ। इसकी जगह आप गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। आप मेजरमेंट कप ग्लास जिससे करना चाहते हैं कर सकते हैं। उसके बाद इसके अंदर कुछ चीज़ें डालेंगे, जैसे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, हल्दी पाउडर कलर के लिए वन फोर्थ टेबल स्पून और अजवाइन हाफ टेबल स्पून, इसको क्रश करके हमें डालना है। उसके बाद यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च ले रही हूँ कलर के लिए। उसके बाद यहाँ डाल रही हूँ हाफ टेबल स्पून चाट मसाला और इसके अंदर पाँच से छः कुटी हुई काली मिर्च, क्योंकि ये नाश्ता थोड़ा सा चटपटा बन के तैयार होता है, इसे बच्चे भी बहुत पसंद से खाएंगे। और हाफ टेबल स्पून मैंने कसूरी मेथी डाला है। सारी चीज़ों को मैंने वैसे ही छोड़ के बाहर आ गई हूँ क्योंकि दूध वाला आ गया है इसी बीच में, ये टाइम दूध वाले का होता है। तो मैंने दूध भी ले लिया और गैस पे यहाँ चढ़ा दिया है। फिर हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पहले सबसे पहले इसको मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद हमें इतना मोयन डालना है कि ये मुट्ठी में आ जाए। तो मैंने यहाँ पे टू स्पून के करीब अभी तेल डाला है। आराम से डेढ़ कप में बड़ा वाला जो स्पून होता है उससे सफिशियंट है, दो स्पून भर के। तो देखिए मुट्ठी बंद रहा है अच्छे से मिक्स करने के बाद। यहाँ मैं डेढ़ कप के हिसाब से चार मीडियम साइज का आलू लिया है, इसको कद्दूकस करेंगे। ये हम एक स्मॉल समोसा बना रहे हैं, स्मॉल तरह का। ये बहुत ही अच्छा आलू मैदा मसाले बहुत ही ज़्यादा चटपटा बन के तैयार होगा। और एक हमें टाइट आटा लगाना है, ध्यान रहे एक साथ हमें पानी को नहीं डालना है। तो यहाँ पे मैं एक आटा टाइट लगा रही हूँ। आटा को लगाने के बाद हम इसे ढक के रेस्ट पे छोड़ देंगे दस से पंद्रह मिनट, जब तक हम साटा तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ एक बड़ा स्पून भर के देसी घी लिया है, कोई सी भी घी ले सकते हैं। उसमें एक स्पून मैदा और एक स्पून ही चावल का आटा। अगर चावल का आटा नहीं है तो आप कॉर्नफ्लावर ले सकते हैं। उसके बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ हम उसको छोड़ देते हैं जब तक ब्रेकफास्ट कर लेते हैं। तो मौसम थोड़ा ठंडा होने लग गया है, तो मैं यहाँ पे धूप में बैठ के ब्रेकफास्ट करूँगी। अगर आप पोहे की रेसिपी देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। और मैंने यहाँ पे गर्मा गर्म चाय भी बनाई है। चलिए मेरा तो नाश्ता हो गया है, अब फिर से आगे हम तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं तेल को ना पहले से ही गर्म होने के लिए रख देती हूँ कढ़ाई में, ताकि तेल अच्छे से गर्म हो जाए। और ध्यान रहे, लो फ्लेम पे हमें तेल को हमेशा गर्म करना चाहिए। जो आप तेल खाते हैं उसमें आप इसको तल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे इतने आटे के तीन से चार लोई बनाऊंगी। उसके बाद ये मेरा आटा थोड़ा सा लूज हो गया है, बट आपको ध्यान रखना है थोड़ा टाइट होना चाहिए ताकि जो आपका नाश्ता है क्रिस्पी बन सके। उसके बाद मैंने रोटी की तरह बेल लिया है, रोटी से बड़ा। उसके बाद हम साटा को लगा लेंगे। लगाने के बाद हमें इसे फोल्ड करना है। तो फोल्ड करना है तो ध्यान रहे जितना टाइट फोल्ड कर सकते हैं कर लें। तो मैं यहाँ पे टाइट सा फोल्ड कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने फोल्ड कर लिया है। उसके बाद क्या करेंगे, दोनों साइड से किनारों को हम निकाल देंगे। उसके बाद इसके हम छोटे-छोटे से टुकड़े करेंगे पेड़े के आकार के। तो इस तरह से मैंने छोटे-छोटे टुकड़े करने के बाद आप इसको ऐसे भी चिपटा करके तल सकते हैं, पर मैं समोसे का शेप दे रही हूँ थोड़ा सा। तो इसको क्या करेंगे, हल्का सा बेल के और उसके बाद इस तरह से फोल्ड कर देंगे। ये नाश्ता आप पंद्रह दिन तक भी स्टोर करके रखेंगे ना, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और त्योहारों में तो ये सब चीज़ें ज़रूर बनाना चाहिए। और उसके बाद हमें लो फ्लेम पे इसे तलना है। ये नाश्ता क्रिस्पी होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। इसे आप चाय के साथ एंजॉय कीजिए। आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।